अभी जब आप एग्जाम में बैठोगे तो भाई कितने नंबर आपको लगभग सही करने होंगे और आपका भाई एक शॉर्ट लिस्ट में नाम आ जाए। एडमिट कार्ड आपको कब मिलेगा, हमारी भर्ती कौन से महीने में होगी, उसमें कितने फार्म डाले गए नहीं पता ना। तो भाई फाइनल जो सिलेक्शन होगा वो आपका होगा रिजल्ट के आधार पर। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अतुल मैथिल, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। भाई अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा, हम जब एग्जाम देंगे आर्मी का, जितने भाई रिलेशन वाले हो, ओपन वाले हो या जो भी आर्मी की भर्ती देख रहा हो, उनके लिए ये वीडियो खास होने वाली, इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आपको पता चलेगा जब हम भाई एग्जाम देंगे ना, हमारा जो एग्जाम होने वाला सत्रह अप्रैल से आर्मी का, अब एग्जाम देने के बाद हमारी cut off कितनी जाएगी, कितने नंबर हमें सही करने होंगे, हमारा नंबर आ जाएगा। और एग्जाम देने के बाद सेकंड एडमिट कार्ड कब मिलेगा और हमारी भर्ती कौन से महीने में होगी। अभी तक लगभग आपने ये भी नहीं सोचा होगा कि यार लगभग हमारे, चलो हम अपने डिस्ट्रिक्ट की बात कर लेते हैं, अपने एआरओ की बात कर लेते हैं कि लगभग उसमें कितने फार्म डाले गए हैं, नहीं पता ना। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आप सभी से विनती करता हूं, इस वीडियो पर दोस्तों एक हज़ार लाइक कंप्लीट करवा देना और मुझे आप पर पूरा भरोसा और उम्मीद करता हूं कि आप मुझे हर बार की तरह खुशी करोगे, निराश नहीं करोगे, ठीक है। तो देखो दोस्तों, मैंने आप सभी के लिए भाई पूरी जानकारी यहाँ पर ब्लैक बोर्ड पर, ठीक है, व्हाइट बोर्ड पर लिख ली है। अभी जितने भी भाई हमारे रैली वाले हैं, रिलेशन वाले हैं, अब जो भर्ती हमारी चल रही है तेईस चौबीस की, जो प्रोसेस आगे का यही होने वाला। अभी इसमें जैसा कि एज क्या होने वाली, एज लिमिट क्या होने वाली, हाइट, चेस्ट, फार्म की डेट क्या, लास्ट डेट क्या, एडमिट कार्ड कब मिलेगा। अभी जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे, लास्ट डेट पंद्रह मार्च है, अभी उसके बाद आपको भाई एडमिट कार्ड कब मिलेगा नहीं पता ना, किसी को नहीं पता, तो आज इस वीडियो में पता चल जाएगा। और ये भी बताऊंगा, अभी जब आप एग्जाम में बैठोगे तो भाई कितने नंबर आपको लगभग सही करने होंगे और आपका भाई एक शॉर्ट लिस्ट में नाम आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप भाई एग्जाम में पैंतालीस पचास क्वेश्चन सही कर दोगे और आप पास हो जाओगे तो समझो कि आपका भाई सिलेक्शन हो जाएगा। इस बात में, इस बहम में मत रहना। उसमें भाई सिर्फ आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। जो बच्चे पैंतीस नंबर भी करेंगे ना, यानी कि पैंतीस क्वेश्चन भी करेंगे भाई, उनका भी नाम शॉर्ट लिस्ट में डाल दिया जाएगा, वो आगे भर्ती के लिए जाएंगे, ठीक है, भर्ती के लिए जाएंगे। और जो बच्चा भर्ती में अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, यानी कि भाई वो रनिंग निकालेगा, zigzag balance, jump, beam, height, chest, weight, document, medical, फिर जिन बच्चों का भाई मेडिकल भी बनेगा फिर उनको एमएच रेफर करा जाएगा, ठीक है, रीमेडिकल जो उनका पॉइंट टूटेगा, जो डॉक्यूमेंट में कुछ परेशानी है उसमें भी भाई उनको रिजेक्ट किया जाएगा। अभी आप सभी को भाई इसके बारे में मैं जानकारी देने वाला हूं, ठीक है। तो आज के वीडियो भाई संपूर्ण जानकारी दूंगा, जितने भाई इस वीडियो को देख रहे हो, उम्मीद आपसे एक हज़ार लाइक का करा और मुझे आप पर पूरा भरोसा एक हज़ार लाइक कंप्लीट करवा दोगे। और जितने भी भाई नए हैं हमारे इस चैनल पर, UHQ relation army वाले चैनल पर, तो भाई आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, क्योंकि मैं आपको भाई आर्मी की संपूर्ण जानकारी देता रहता हूं, जितने भाई रैली या रिलेशन भर्ती देखते हो। तो भाई सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एज के बारे में। तो भाई देखो, एज हमारी GD, ट्रेडमैन, Clerk और टेक्निकल के पद के लिए इक्कीस होने वाली है, इक्कीस साल तक, यानी कि जो बच्चे इक्कीस साल के हैं वही बच्चे इसमें अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और अभी इस समय आपने देखा होगा कि भाइयों की इक्कीस साल भी नहीं हुई है, क्योंकि मैंने वीडियो डाली थी अपने चैनल पर, तो भाई उनका भी रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा। जो 21 साल में अभी 4 महीने कम है ना भाई, उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा, क्योंकि इस भर्ती का जो प्रोसेस है वो 4 महीने लेट चल रहा है। इस हिसाब से जो बच्चे रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। तो भाई देखो यहाँ पर एज मैंने आपको बता दी, और भाई जो आपकी एज लिमिट है, ठीक है, मैंने बाकी यहाँ पर एज है, बाकी मैं यहाँ पर भाई लिमिट भी लिख देता हूँ, ठीक है। जो हमारी एज लिमिट है भाई वो काउंट की जाएगी 1 अक्टूबर 2002 से 1 अप्रैल 2006 तक, ठीक है। इसके बीच में जितने भी युवा हैं वो इसमें अपना फार्म डाल सकते हैं। और भाई अभी आज आप देख सकते हैं 2 मार्च है और भाई ज़्यादातर बच्चों ने फार्म डाल लिया होगा। अभी ये भी आपको पता चलेगा भाई हमारे A R O, I R O, B R O का भाई लगभग कितना फार्म डल गया, ठीक है। तो भाई उसके बाद देखो यहाँ पर मैं हाइट के बारे में बता देता हूँ। देखो भाई अभी यहाँ पर देखोगे हरियाणा, ठीक है, हरियाणा, बिहार, राजस्थान, एमपी, हिमाचल प्रदेश, तो भाई सभी का हाइट का अलग-अलग एक, अ, प्रो, वो होता है, प्रोसेस होता है, ठीक है। अभी जैसे कि मैं अपने हरियाणा की बात कर लूँ, ठीक है, जैसे कि मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूँ, तो भाई यहाँ की जो हाइट है वो है भाई 170 सेंटीमीटर, ठीक है, 170 सेंटीमीटर है। अभी जैसे बिहार की भी यही है शायद 170, राजस्थान की भी यही है, और बाकी जैसे कि कुछ ऐसे, अ, जैसा कि राज्य हैं जिनमें भाई छोटे लोग होते हैं, जैसे कि आप लद्दाख की बात करें तो भाई उनकी हाइट कम होती है, और इसमें भाई वो हाइट यहाँ पर हमने ली है जैसे कि Clerk की भी है, ठीक है, Clerk की भी है, Clerk में हाइट कम मांगी जाती है, तो हमारी कम हाइट कम से कम एक सौ अट्ठावन होनी चाहिए, एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर, और ज़्यादा भाई एक सौ इकहत्तर सेंटीमीटर या बहत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। और सभी सभी राज्यों की भाई अलग हाइट मांगी जाती है। उसके बाद भाई चेस्ट की बात करूं तो भाई डबल सेवन आपकी होनी चाहिए। साथ में दोस्तों क्या होगा, जब आपको फीता लेके नापेंगे तो भाई 5 सेंटीमीटर का आपका इस हिसाब से फुलाव होना चाहिए छाती में, इस हिसाब से, ठीक है, जो मैंने यहाँ पर भाई लिख दिया। उसके बाद भाई देखो अब भर्ती का हमारा प्रोसेस चलता है। ये कुछ बेसिक सी इन्फॉर्मेशन सी, इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने भाई आपको समझानी थी और ज़्यादातर सभी भाइयों को पता है, ठीक है। अभी बात आ जाती है भाई हमारे फार्म डेट की। तो भाई देखो सोलह, ठीक है, सोलह फरवरी से हमारा रजिस्ट्रेशन चालू हुआ था और पंद्रह मार्च इसकी लास्ट, लास्ट डेट रखी गई, ठीक है। अभी भाई आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, तो भाई रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस ये होता है, रजिस्ट्रेशन डालने के बाद भाई आपका जो Admit card मिलेगा वो मिलेगा भाई एक अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में लगभग यहाँ पर आपकी डेट तय की गई है, क्योंकि भाई जो आपका एग्जाम है सत्रह अप्रैल से शुरू हो जाएगा, सत्रह अप्रैल से चलेगा लगभग, जो भी चले लगभग तीस अप्रैल तक। हमने भाई यहाँ पर एक, अ, ग्राफ बनाया कि इतने दिन तक अगर एग्जाम चलता है तो भर्ती किस हिसाब से कंप्लीट कौन से महीने में हो जाती है, ठीक है। तो भाई आपको जो Admit card मिलेगा एक अप्रैल से या उससे पहले शुरू हो जाए या एक अप्रैल या पाँच अप्रैल से शुरू हो जाए, लगभग हमने एक अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में तय कर दिया, क्योंकि आपका जो एग्जाम है, एग्जाम जो डेट हमने यहाँ पर लिखी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम डेट वो सत्रह अप्रैल से है, और सत्रह अप्रैल से आपके जो हमारे एक सौ एक सौ बहत्तर नहीं छिहत्तर, हाँ सॉरी एक सौ छिहत्तर जो सेंटर हैं या केंद्र हैं जिनमें भाई आपका एग्जाम होगा वो वहाँ पर नियुक्त किए गए हैं। अभी सभी जैसे ए आर ओ हैं उनमें आपका हो सकता है कि आपको ए आर ओ में बुलाएं, या जो S S C G D हो गया, रेलवे का पेपर होता है, जो हमारे एग्जाम सेंटर होते हैं, ठीक है, जैसे कि हमारे यहाँ फरीदाबाद में हैं और दिल्ली में भी काफ़ी हैं, तो ऐसी जगह आपके राज्य में होंगी तो वहाँ पर आपको हो सकता है एग्जाम देने के बुलाएँ या आपको ए आर ओ में ही जाना पड़े, ठीक है। और फिर भाई मैंने ये बता दिया एग्जाम के बारे में। फिर भाई जो आपका रिजल्ट निकलेगा, अभी काफ़ी बच्चे सत्रह अप्रैल के बाद जैसे रिजल्ट देने स्टार्ट, पेपर देना स्टार्ट कर देंगे सत्रह अप्रैल से। अब जैसे जैसे भाई उनका ए आर ओ के हिसाब से, I R O, B R O के हिसाब से भर्ती जो रिजल्ट हो, पेपर दे लेंगे सॉरी, तो भाई उसी के अकॉर्डिंग भाई क्या होगा, उनका रिजल्ट निकलने लगेगा, ठीक है। वो मई के सेकंड या लास्ट वीक में आपको देखने को मिल जाएगा या फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि लगभग पंद्रह बीस दिन का टाइम होता है भाई एक पेपर होने के बाद। पंद्रह बीस दिन बाद जब हम, जैसे अभी आपने देखा होगा पंद्रह जनवरी का जो पेपर हुआ था उसमें उसके लगभग पंद्रह पंद्रह दिन पहले भी कुछ रिजल्ट निकल गए थे, पंद्रह दिन बाद भी आए थे, बीस दिन बाद भी आए थे। तो इस हिसाब से भाई ये प्रोसेस मैंने लिखा, मई में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और इसमें भाई क्या होगा, ये जो रिजल्ट की डेट है भाई इसमें बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अब ऐसा नहीं जो पास हो जाएंगे उनका नंबर आ जाएगा, भाई उनको अभी आगे और बहुत मेहनत करनी होगी, जैसा कि अब हमारी पहले भर्तियां होती थी उस हिसाब से। अब देखो ये भाई हमारा फेज़ वन मैंने आपको क्लियर कर दिया। अभी जो हमारी भर्ती है वो फेज़ वन और फेज़ टू में चलेगी। फेज़ वन में आप सभी को पता भाई एग्जाम है, और फेज़ टू में भर्ती प्रक्रिया, यानी कि पूरी प्रक्रिया जैसा कि मैं आप सभी को बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद भाई क्या होगा, जब आपका रिजल्ट निकल जाएगा, ठीक है, रिजल्ट निकलने के बाद भाई आपको second admit card join Indian army की वेबसाइट से निकलवाना है। वो आपको कैसे पता चलेगा, वो भाई ऐसे पता चलेगा, आपके मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पर मैसेज आ जाएगा, बाकी हम तो आपको इन्फॉर्म कर ही देंगे, ठीक है, वीडियो के माध्यम से। तो भाई सेकंड एडमिट कार्ड वो आपका जून के लगभग निकलेगा, ठीक है, जून के महीने में, क्योंकि आपका शॉर्ट लिस्ट निकाला जाएगा, रिजल्ट निकाला जाएगा, उसके आधार उसके बाद भाई आपको सेकंड एडमिट कार्ड मिलेगा। वो मिलेगा जो बच्चे एग्जाम में पास हुए हैं, बाकी के जो बच्चे फेल हो जाएंगे उनका तो अब कोई मतलब ही नहीं रहेगा, ठीक है। तो जो बच्चे पास हुए उनका सेकंड एडमिट कार्ड जून के महीने में लगभग निकाला जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या होगा, आपकी भर्ती की जो डेट रहेगी वो लगभग रहेगी भाई जुलाई और अगस्त। और ये जो सेम प्रोसेस रहेगा जो सेकंड फेज का रहेगा भाई, जुलाई अगस्त में ऐसे नहीं मार रहा हूँ, अभी आपको भाई एक मैं वीडियो दिखा दूंगा, टेलीग्राम पर जाकर जरूर चेक कर लेना, ठीक है, मैं उस टेलीग्राम पर डाल दूंगा। तो भाई उन्होंने बताया आर्मी के जवान, तो वो शायद लेफ्टिनेंट कर्नल हैं, ठीक है, उन्होंने बताया जो हमारी भर्तियां लगभग डेट फिक्स नहीं है पर लगभग जुलाई अगस्त के महीने में भर्ती हो जाएगी, उन्होंने ये फिक्स बताया, ठीक है। वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जरूर जाकर वीडियो को चेकआउट कर लेना, ठीक है। ये भाई फेज़ टू हो गया। अब फेज़ टू होने के बाद जो आपकी भर्ती होगी उनमें क्या क्या होगा, देखो भाई आपकी भर्ती में क्या क्या होगा। देखो फेज़ टू जो हमारा चल रहा है भर्ती प्रक्रिया। तो भाई इसमें आपकी रनिंग होगी, ठीक है, रनिंग होगी, जिग जैग बैलेंस होगा, जंप जो लॉन्ग जंप होते हैं, ठीक है, फिर भाई यहाँ पर बीम होगा, फिर height, chest, weight, document, medical. तो ये प्रोसेस भाई आपके सेकंड, सेकंड फेज में होंगे। जो आज से जो हमारी जितनी भर्तियाँ हुई हैं वो इस प्रकार से हुई हैं, पहले रनिंग, फिर जिग जैग बैलेंस, फिर बीम, हाइट, चेस्ट, वेट, फिर इस हिसाब से। अभी क्या होगा भाई, जो बच्चे मेडिकल में अनफिट होंगे, जिनका पॉइंट बनेगा, ठीक है, उनको भाई रीमेडिकल किया जाएगा। और जिन बच्चों के कुछ डॉक्यूमेंट में कमी होगी भाई, उनको डॉक्यूमेंट की नेक्स्ट डेट दी जाएगी। जैसे कि इन्होंने बताया था उन वीडियो में भी, जब आपने देखा होगा कि भाई जैसे का जो सेम प्रोसेस पहले ही था वही चलता रहेगा, वो आपको डेट देते रहेंगे, आपको बुलाते रहेंगे। अभी जैसा कि ये पॉइंट मैंने क्लियर किया, तो नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं। तो भाई क्या होगा अभी, अब ये बच्चे बोल रहे होंगे कि भाई सब कुछ होने के बाद अब फाइनल मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी। तो भाई फाइनल जो सिलेक्शन होगा वो आपका होगा रिजल्ट के आधार पर। जो भाई ये रिजल्ट निकलेगा ना, यहाँ से जो ये रिजल्ट की डेट देख रहे हैं, ठीक है, ये रिजल्ट डेट जो मई में निकले या सेकंड लास्ट वीक या फर्स्ट वीक में निकलेगा, ठीक है, उसके आधार पर, ठीक है, उसके नंबर जुड़ेंगे। साथ में भाई जब आप सेकंड फेज की भर्ती प्रक्रिया में शामिल होंगे, उनमें आपके रनिंग कितने नंबर की है वो सब कुछ यहाँ पर जोड़ा जाएगा। किसका, GD का, ट्रेडमैन का, क्योंकि उनके नंबर मिलेंगे भाई उनको, फिजिकल वाले बच्चों को। और साथ में ऐसा नहीं है कि यहाँ पर भाई Clerk और टेक्निकल वाले का भी परफॉर्मेंस देखा जाएगा, ठीक है। फिर साथ में दोस्तों एक्स्ट्रा नंबर आपके जो आपके पास हैं, जैसे कि रिलेशन हो गया, रिलेशन हो गया, एनसीसी हो गया, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट हो गया, और भी आपके साथ आईटीआई डिप्लोमा जो भी आपने एक्स्ट्रा मार्क्स नंबर के लिए ले रखे हैं, तो वो यहाँ पर भाई सभी को ऐड करेंगे जैसा कि उन्होंने बताया है। फिर फाइनली भाई आपकी लिस्ट, जो फाइनल लिस्ट तैयार की जाएगी, और वो कब आएगी भाई, वो सितंबर और अक्टूबर में आपको सौंप दी जाएगी, यानी कि ज्वाइन Indian Army की वेबसाइट पर आ जाएगी कि इस हिसाब से जो ये भर्ती प्रक्रिया है वो समाप्त हो गई है और आपका इन इन बच्चों का नंबर आ गया। वो भाई आपको सितंबर अक्टूबर के महीने में देखने को मिल जाएगा 2023 में। अभी मैं आपको बता दूं भाई, देखो एग्जाम जो आर्मी का एग्जाम होगा उसकी cut off कितनी जाएगी, तो भाई उसकी cut off 70 से 75 नंबर रहेगी GD ट्रेडमैन वालों की। वो इसलिए रहेगी भाई, देखो यहाँ पर आपको बता दूं, क्योंकि भाई इसमें बच्चों को शॉर्ट लिस्ट कर रहे हैं वो, या ना कि फाइनल निकाल रहे हैं। अभी यहाँ पर 100 बच्चों को पास करेंगे तो भाई उनमें से भी कम से कम आधे बच्चे बाहर होंगे, क्योंकि उनको रनिंग कंप्लीट करनी है, फिर डॉक्यूमेंट भी है, मेडिकल भी है, साथ में भाई जिग जैग बैलेंस है, हाइट है, सब कुछ यहाँ पर नापा जाएगा, बढ़ता जाएगा, तभी भाई आपको यहाँ पर इसलिए इतने कम नंबरों पर भाई आपका नंबर आने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि 35 जब नंबर करोगे, 35 क्वेश्चन करोगे, तभी भाई आपको 70 नंबर मिलेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग भाई यहाँ पर मैंने इसलिए कम नंबर लेके, क्योंकि इनमें से बच्चे कम चुने जाएंगे। अभी यहाँ पर Clerk और टेक्निकल की मैं बता बात करूँ भाई आपको, तो भाई 160 और 180 तक रहेगा, क्योंकि भाई आप सभी को पता है टेक्निकल और Clerk में भाई फिजिकल के नंबर नहीं जोड़ते हैं, ठीक है। तो इसलिए भाई 160 और 180 के अप्रॉक्स नंबर पर आपका शॉर्ट लिस्ट में नाम आ सकता है, ठीक है। तो भाई ये पूरा प्रोसेस था। अब यहाँ पर एक पॉइंट और था कि भाई कितने बच्चों ने लगभग रजिस्ट्रेशन कर लिया होगा। तो भाई देखो आप सभी ने देखा होगा, पेपर न्यूज़ में भी आपको मिला होगा कि किसी भी A R O I R O की जब भर्ती आती है, जब पंजीकरण करते हैं तो भाई लाखों की संख्या में पंजीकरण जाते हैं। लगभग एक, एक लाख दस हज़ार हो गए, एक लाख बीस हज़ार हो गया, नब्बे, नब्बे हज़ार हो गया, अस्सी हज़ार हो गए, इस हिसाब से। और अब की बार क्या होगा कि भाई जो बच्चे इक्कीस प्लस थे, जो बाईस और तेईस थे, जो भाई क्या होता था कि जो यहाँ पर Clerk और टेक्निकल और एन ए वाले युवाओं के क्या था कि एनए वालों की तो तेईस है ही, बाकी इनकी उम्र कम कर दी गई Clerk और टेक्निकल की। तो भाई वो युवा जो तेईस साल वाले थे वो कम हो गए, लगभग ये लगा लो कि आधे युवा कम हो गए। तो इस हिसाब से भाई जहाँ डेढ़ लाख बच्चे, एक लाख बच्चे जा रहे थे, अब उसके अकॉर्डिंग भाई हाफ बच्चे लगा लो कि किसी भी आर ओ में लगभग यहाँ पर बात करूँ तो भाई पचास एक हज़ार या चालीस एक हज़ार कम से कम रजिस्ट्रेशन होंगे। और भाई नए युवा हैं, अब अग्निपथ को देखकर जहाँ तक भाई कोई कम भर रहा होगा फार्म, कोई ज़्यादा डाल रहा होगा। फाइनली एक वो आपको बता देंगे कि लगभग इतने बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया। बाकी मेरे हिसाब से भाई इतना ही हो रहा है कि पहले के कंपेयर आधे बच्चे हो गए हैं, ठीक है। पहले जहाँ एक लाख बच्चे पंजीकरण करते थे, पर अब इस बार भाई वो आधे हो गए, वो पचास हज़ार हो गए इस हिसाब से। तो भाई ये पूरा प्रोसेस था जो हमारी रैली रिलेशन भर्ती का था। मैंने भाई आप सभी को बता दिया किस हिसाब से भाई आपका पूरा प्रोसेस होने वाला। और अब भी उम्मीद करूंगा वीडियो लंबी तो हो गई है, वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो। और एक, एक जानकारी और महत्वपूर्ण भाई एक जानकारी, जो बच्चे भाई तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ। देखो भाई ये भाई GD की बुक है, चक्षु प्रकाशन की बुक है, जो भाई परचेज करना चाहता है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर बाय कर लेना, ठीक है। ये भाई GD की हो गई, ये भाई आपके ट्रेडमैन की होगी, इसके भी नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में। इसमें भाई दोस्तों आपको जो देखने को मिलेंगे चौबीस सौ प्लस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, पचास प्रैक्टिस सॉल्व Practice Set देखने को मिलेंगे, बेस्ट Practice Set. और भाई इसमें सामान्य ज्ञान, गणित, तर्क शक्ति और सामान्य विज्ञान जो आपके सिलेबस में है वो यहाँ पर कवर किए गए। अग्नि agniveer bharti को देखकर आपकी बुक बनाई गई। ये भाई टेक्निकल की है, अभी ये फाइनली भाई आपकी Clerk और SKT की है, ठीक है, ये बुक। तो भाई इन बुकों की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर बाय कर लेना और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।